Welcome to my channel zoom study. Himalaya parvat के part-1 में हमने ट्रांस हिमालय और वृद्ध हिमालय के बारे में पढ़ा था। आज हम लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ट्रांस हिमालय, वृद्ध हिमालय हमने पढ़ लिया। अब नेक्स्ट आता है लघु हिमालय। जो वृद्ध हिमालय है, जो ये वृद्ध हिमालय है, तो वृद्ध हिमालय लघु हिमालय से कहाँ से अलग होता है? मेन सेंट्रल थ्रस्ट, जो ये इसके बीच की जगह है इसको बोलते हैं मेन सेंट्रल थ्रस्ट। ये इस, इसके द्वारा यहाँ से अलग होता है। और जो लघु हिमालय है ये क्या है? खंडों में विभाजित है, ये टूटा हुआ है। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ दिख सकता है, ये खंडों में विभाजित है। और इसकी जो ये श्रेणियाँ हैं इसको किस नाम से जाना जाता है, चलिए जानते हैं। सबसे पहले जो आती है यहाँ पर, ये दिख रही है आपको, यह है पीर पंजाल श्रेणी, जो कि जम्मू कश्मीर के अंतर्गत आती है। फिर नेक्स्ट है धौलाधार श्रेणी। धौलाधार श्रेणी जो है तीन राज्यों में फैली है, लेकिन मुख्य जो है ये हिमाचल प्रदेश में इसका विस्तार है। और अन्य जो है इसका थोड़ा बहुत हिस्सा जो है वो जम्मू कश्मीर के अंतर्गत आता है और थोड़ा उत्तराखंड के अंतर्गत आता है, लेकिन अधिकतर जो धौलाधार श्रेणी है वो हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत फैली है। फिर नेक्स्ट आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर यह है मसूरी। कौन सी श्रेणी है ये? मसूरी श्रेणी है, जो कि उत्तराखंड में है। फिर नेक्स्ट है महाभारत, महाभारत श्रेणी और ये नागटिब्बा, ये दो किस्में आती हैं, ये नेपाल के अंतर्गत आती हैं। तो लघु हिमालय जो है वो टूटा हुआ है, जिसके जो ये खंड है इनको हमने जाना कि ये जो श्रेणियां हैं ये किस नाम से जानी जाती हैं, पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, महाभारत और नागटिब्बा। लघु हिमालय की जो श्रेणियां हैं किस नाम से जाती हैं? पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, महाभारत और नागटिब्बा नाम से जानी जाती हैं। और देखिए जो ये पीर पंजाल श्रेणी है जिसका विस्तार कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। तो इससे एक दर्रा होता, इस पर एक दर्रा है, कौन सा दर्रा है वो? वो है बनिहाल दर्रा। पीर पंजाल श्रेणी पर कौन सा दर्रा है? बनिहाल दर्रा है, जिससे जम्मू से श्रीनगर को एक सड़क जाती है। देखिए जम्मू से श्रीनगर जाने वाली सड़क बनिहाल दर्रे से होकर गुजरती है। ये जो बनिहाल दर्रा आप देख रहे हैं, इसमें ये ब्लैक वाला दिख रहा है, ये बनिहाल दर्रा है जो कि पीर पंजाल श्रेणी पर स्थित है और जवाहर सुरंग जो है वो इसी दर्रे पर स्थित है। ये देख सकते हैं आप इस मैप में, यह है, ये आपको जो दिख रहा है यह है जम्मू और यह है यहाँ श्रीनगर। तो जम्मू से श्रीनगर को जोड़ने वाली सड़क जो है वो कौन सी है? जम्मू कश्मीर सड़क उसको बोलते हैं। और इससे जम्मू से श्रीनगर जाने वाला जो मार्ग है वो बनिहाल दर्रे से होकर, ये बनिहाल दर्रे से होकर गुजरता है। तो जवाहर सुरंग जो है वो इसी बनिहाल दर्रे पर स्थित है और जो इसी पर जो है जम्मू कश्मीर सड़क मार्ग है जिसको एन एच वन ए कहा जाता है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि जो बनिहाल दर्रा है वो किस श्रेणी पर स्थित है, तो पीर पंजाल श्रेणी पर स्थित है और जवाहर सुरंग भी इसी पर स्थित है।
नेक्स्ट देखते हैं, देखिए लघु हिमालय पर शीतोष्ण मुलायम घास के मैदान पाए जाते हैं। इन मैदानों को जम्मू कश्मीर में मर्ग, गुलमर्ग या सोनमर्ग और उत्तराखंड में बुग्याल और पयाल कहा जाता है। देखिए जो ट्रांस हिमालय है ये बहुत अधिक ऊंचाई पर स्थित है, इस, इसकी वजह से क्या है ये हमेशा क्या है बर्फ से ये ढका रहता है। लेकिन जो ये आ, हमारा लघु हिमालय है तो लघु हिमालय जो है ये शीतोष्ण जलवायु वाला प्रदेश है। जो लघु हिमालय है वो शीतोष्ण जलवायु वाला प्रदेश है। इस कारण यहाँ पर क्या है लंबी लंबी जो घासें होती हैं मुलायम घास के मैदान पाए जाते हैं और ये जो लघु हिमालय है यहाँ पर पाए जाते हैं, जिनको जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है, मर्ग कहा जाता है और उत्तराखंड में बुग्याल और पयाल इन घास के मैदानों को कहा जाता है जो कि लघु हिमालय पर स्थित हैं। इसके अलावा देखिए जो ये लघु हिमालय है और वृहद हिमालय है, जो ये लघु हिमालय है और जो ये वृहद हिमालय है इसके बीच में जो ये स्थान आपको दिख रहा है यहाँ पर समतल सपाट मैदान पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? समतल सपाट मैदान या जिन्हें घाटी कहा जाता है। देखिए एक पहाड़ी है, फिर समतल सपाट मैदान, फिर पहाड़ी है, फिर समतल सपाट मैदान। तो इस तरह से यहाँ पर जो है लघु हिमालय और वृहद हिमालय के बीच में जो है समतल सपाट मैदान पाए जाते हैं या जिन्हें घाटियाँ भी कहते हैं। तो कौन कौन सी है देखिए उसमें सबसे पहले आती है यहाँ पर कश्मीर घाटी, आप देख सकते हैं मैप में ये कश्मीर घाटी। फिर आती है यहाँ कुल्लू कांगड़ी घाटी जो कि कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में है। फिर नेक्स्ट है काठमांडू घाटी जो कि कहाँ है, नेपाल में है। तो ये समतल सपाट मैदान कहाँ पाए जाते हैं, लघु हिमालय और वृहद हिमालय के बीच में ये समतल सपाट मैदान पाए जाते हैं। जैसे जम्मू कश्मीर, कुल्लू कांगड़ा घाटी हिमाचल प्रदेश की और काठमांडू घाटी नेपाल की। ये तीन जो है ये घाटियाँ यहाँ वृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में जो है ये समतल सपाट मैदान या घाटियाँ ये पाई जाती हैं। अब देखते हैं जो ये लघु हिमालय है तो इस पर कुछ पर्यटक स्थल भी आते हैं। तो कौन कौन से हैं पर्यटक स्थल? सबसे पहले देखते हैं शिमला, मनाली और डलहौजी। जो शिमला, मनाली और डलहौजी है तो ये कहाँ है? ये हिमाचल प्रदेश में है। ये कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है शिमला, मनाली और डलहौजी। फिर नेक्स्ट है, नेक्स्ट आते हैं मसूरी, रानीखेत, नैनीताल और विंसर। ये कहाँ है? ये उत्तराखंड में स्थित है। ये कहाँ है? उत्तराखंड में स्थित है। और इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। देखिए जो शिमला, मनाली और डलहौजी है ये पर्यटक स्थल है, ये किस श्रेणी पर स्थित है? तो धौलाधार श्रेणी पर, लघु हिमालय की धौलाधार श्रेणी पर स्थित है। और मसूरी, रानीखेत, नैनीताल और विंसर जो है ये लघु हिमालय की कौन सी श्रेणी पर है? मसूरी श्रेणी पर स्थित है जो कि उत्तराखंड में है। तो आपको ये याद रखना है कि जो ये पर्यटक स्थल हैं तो लघु हिमालय की कौन सी श्रेणी पर कौन से पर्यटक स्थल आते हैं। तो यहाँ तक हमने अपना लघु हिमालय जो है वो कंप्लीट कर लिया है। लघु हिमालय जो है वो टुकड़ों में बटा हुआ है, टुकड़ों टूटा हुआ है, जो जिसकी पांच श्रेणियां प्रमुख हैं, पीर पंजाल, धौलाधार, मसूरी, महाभारत और नागटिब्बा, ये श्रेणियां प्रमुख हैं। और वृहद हिमालय और लघु हिमालय के बीच में जो है कुछ समतल सपाट मैदान या घाटियां पाई जाती हैं, जिनमें जम्मू कश्मीर घाटी, कुल्लू कांगड़ा घाटी और काठमांडू घाटी आते हैं। और इसी पीर पंजाल श्रेणी पर जो है, सॉरी, इसी लघु हिमालय पर जो है कुछ पर्यटक स्थल पाए जाते हैं, जिनमें से पीर पंजा जो धौलाधार श्रेणी है उसमें शिमला, मनाली, डलहौजी हैं और जो ये मसूरी श्रेणी है इस पर रानीखेत, मसूरी, नैनीताल और विंसर आते हैं जो कि उत्तराखंड में स्थित है। पीर पंजाल श्रेणी पर हमने देखा कि बनिहाल दर्रा है जो कि जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। इसी में जो है जवाहर सुरंग है और, और इसी पर जो है जम्मू कश्मीर सड़क मार्ग है जो कि जम्मू से कश्मीर को जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है शिवालिक हिमालय। नेक्स्ट है शिवालिक हिमालय। तो शिवालिक हिमालय जो है, तो शिवालिक हिमालय की यहाँ पश्चिम साइड में जो है बहुत हल्की पट्टी दिखाई देती है, जहाँ यहाँ अरुणाचल प्रदेश में आकर इसका जो है अस्तित्व थोड़ा दिखाई देता है, जिसमें ये चार भागों में बटा हुआ है। कौन कौन से हैं देखिए, डफला, मिरी, अबोर और मिशमी। डफला, अबोर, मिरी, मिशमी। यहाँ पर जो है इसी नाम की जो ये जनजातियाँ पाई जाती हैं, इसी के नाम पर इनका नाम ये रखा गया है, डफला, मिरी, अबोर और मिशमी। ये जनजातियाँ जो है जो जंगलों में रहती हैं। फिर देखिए जो ये वृहद हिमालय है, तो वृहद हिमालय पश्चिम में जो है यहाँ पर मोड़ ले रखा है, इसने मोड़ मोड़ा हुआ है, जो कि सिंधु गार्ज पर, सिंधु गार्ज से यहाँ पर इसका मोड़ शुरू होता है वृहद हिमालय का। और पूर्वी साइड में जो है ये दिहंग गार्ज से इसने मोड़ लिया है, नीचे को मुड़ा हुआ है। तो वृहद हिमालय जो है वो सिंधु गार्ज पर पूर्व पश्चिम की साइड में मुड़ा हुआ है और दिहंग गार्ज पर पूर्व की साइड में मुड़ा हुआ है। सिंधु गार्ज सिंधु नदी पर है और जो दिहंग गार्ज है ये दिहंग नदी की है। चलिए देखिए गार्ज को जानते हैं कि गार्ज क्या है। गार्ज जो है देखिए इस तरह से आप इसमें देख सकते हैं, ये एक नदी बह रही है। ये क्या है, एक नदी बहती हुई आ रही है और ये यहाँ पर ये नीचे को ढाल दिख रहा है। इसको आई आकार की घाटी भी बोलते हैं, गार्ज भी बोलते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं। तो हमेशा से ही ये नदी इतनी गहराई में ही नहीं बह, बही होगी, कभी ये नदी जो है इतनी ऊपर बही होगी, कभी ये यहाँ इतने ऊपर में बही होगी। तो बहते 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 मिट्टी को काटते काटते इसने इतनी गहराई में अपना स्थान बना लिया। इसमें तो फिर भी कम गहराई दिखाई दे रही है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा गहरी गहरी होती हैं। तो नदी जो होती है वो बहते बहते मिट्टी को काटते काटते इतनी गहराई में पहुंच जाती है और ये तब तक बहती रहती है, तब तक मिट्टी को काटती रहती है जबकि जब तक समुद्र तल प्राप्त ना कर ले। इसको कहते हैं गार्ज। पूर्व में दिहंग गार्ज से मुड़ा हुआ है और पश्चिम में सिंधु गार्ज से मुड़ा हुआ है। जो ये शिवालिक श्रेणी है, तो शिवालिक श्रेणी हिमालय की सबसे नवीन पर्वत श्रृंखला है। और शिवालिक पर्वत श्रेणी जो है इसका अस्तित्व सिर्फ कोसी नदी के मुहाने तक ही दिखाई देता है। फिर ये अरुणाचल प्रदेश में जाकर जो है चार पहाड़ियों में इसका अस्तित्व दिखाई देता है, डफला, मिरी, अबोर और मिशमी। शिवालिक का जो ये निचला भाग है, शिवालिक का जो ये निचला भाग है इसको हम किस नाम से जानते हैं, तराई वाला एरिया होता है ये शिवालिक के निचले वाला जो ये भाग है।
लघु हिमालय, लघु हिमालय जो है वो शिवालिक हिमालय से मेन बाउंड्री फॉल्ट द्वारा जो है अलग होता है। ये बीच में जो दिख रहा है देखिए ग्रीन वाला लघु हिमालय और ये स्काई ब्लू वाला जो है शिवालिक हिमालय है। तो इसके बीच का जो ये स्थान है इसको मेन बाउंड्री फॉल्ट कहा जाता है, जिसके द्वारा ये लघु हिमालय शिवालिक हिमालय से अलग होता है। फिर देखिए लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच पाए जाने वाली घाटियों को उत्तराखंड में दून और द्वार कहा जाता है। जिस तरह से वृद्ध हिमालय और लघु हिमालय के बीच घाटियां पाई जाती थी, समतल सपाट मैदान थे, उसी तरह से लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच में भी ये समतल सपाट मैदान पाए जाते हैं, जिनको क्या कहा जाता है, दून और द्वार कहा जाता है उत्तराखंड में। ये देखिए आप देख सकते हैं, जिनको हरिद्वार या देहरादून भी हम कह सकते हैं। ये समतल सपाट मैदान या घाटियाँ जो है ये यहाँ पाई जाती हैं शिवालिक हिमालय और लघु हिमालय के बीच में। तो इस तरह आज part-2 में जो है हमने लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय को कंप्लीट किया। अब देखिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट में देना है। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? हिमालय की भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।